Hello everyone, welcome back. दोस्तों, जैसे लास्ट वीक मैंने आप लोगों को प्रॉमिस किया था कि इस वीक मैं आपको सिखाऊंगा कि जो गूगल शीट रहता है उसमें आप आपका एक्सेल कैसे बना सकते हो, जिसमें आप moving average ऐड कर सकते हो और वहाँ पे आप कस्टम आइकन के साथ भी कर सकते हो, तो आपको पता चलेगा कि कौन सा स्टॉक क्रॉस ओवर है, नेगेटिव है या पॉजिटिव क्रॉस ओवर है, वो आप इस वीडियो में देख सकोगे। दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना, अगर वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों के साथ शेयर करना। तो दोस्तों, जो आज मैं यहाँ पे आप लोगों को सिखाने वाला हूँ वो यहाँ पे ये हमारा डेस्क कैसे बन रहा है वो बताऊंगा, कैसे यहाँ पे डेटा आते हैं, ये open low high equal to के साथ लो बाय सेल, ये सब यहाँ पे जो यहाँ पे कमांड है मैं वो आपको दिखाऊंगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो हर, हर प्राइस आपको मिलेगा। जैसे यहाँ पे सेल है, मैंने इसका कंडीशन क्या रखा है वो भी आपको पता चलेगा। ये वीडियो थोड़ा लंबा होगा तो मैं क्या कर रहा हूँ, इसको दो पार्ट में अपडेट कर दूंगा, आज ही दोनों पार्ट अपडेट कर दूंगा, तो आप दोनों एक साथ में भी देख सकते हो दोस्तों। तो और जो यहाँ पे है आप देख रहे हो इंडाइसिस, यहाँ पे मैं अगर चेंज करता हूँ तो ये आपको यहाँ पे नीचे वाला जो लाइन है चेंज हो गया, आप देख सकते हो डेटा यहाँ पे। तो ये भी मैंने यहाँ पे एक लॉजिक डाला है, वो भी मैं आपको बताऊँगा क्या लॉजिक था। ये moving average moving average का क्रॉस ओवर है, यानी twenty days moving average cross करता है फिफ्टी को, उसके हिसाब से यहाँ पे दिखाई दे रहा है। तो ये moving average cross over lower है, यानी कि fifty days moving average higher है ट्वेंटी डेज moving average से, यहाँ तो यहाँ पे आ गया लोअर क्रॉस ओवर, और ये जो प्राइस है वो यहाँ पे अपडेट होता है। तो मैं इसके लिए क्या कर रहा हूँ दोस्तों कि एक मैं नया यहाँ पे शीट बना रहा हूँ, तो जहाँ पे आपको पहले से पता चलेगा कि एक ज़ीरो से हम कैसे इसको स्टार्ट करते हैं। तो मैं अभी इसको मैं बंद कर देता हूँ। तो ये आ गया हमारा नया एक्सेल शीट। तो अब हम इसको क्या करते हैं, पहले तो मैं यहाँ पे एनएसई का वेबसाइट ओपन करूँगा। जो हमारा एनएसई का वेबसाइट ओपन हो जाएगा उसके बाद में हमें कहाँ जाना है, ये अबाउट करके है, हम वहाँ पे जाने जाएंगे और फिर हमें यहाँ से जो डेटा लेना है वो इंडाइसिस का पूरा जो हाँ टोटल नंबर ऑफ स्टॉक्स रहते हैं, जैसे निफ्टी फिफ्टी में है, फिर आ गया यहाँ पे निफ्टी फाइव हंड्रेड, वो सब हम यहाँ पे आ, कवर करेंगे। आज दोस्तों मेरा यहाँ पे नेटवर्क का कुछ इश्यू है तो उसकी वजह से थोड़ा स्लो भी है मेरा आज यहाँ पे, पर ये पूरा डिपेंड करेगा आपका इंटरनेट कैसा है दोस्तों। यहाँ पे ओके इंडाइसिस, फिर मैं यहाँ पे ये आप देख रहे हो ब्रॉड मार्केट इंडेक्स, तो यहाँ पे आपको ये सब देखने को मिलेगा, निफ्टी फिफ्टी, निफ्टी हंड्रेड। तो मैं पहले क्लिक करता हूँ निफ्टी फिफ्टी। ये मैं क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे यहाँ पे पूरा डिटेल चाहिए कि मुझे कंपनी के लिए क्या-क्या डिटेल चाहिए। तो ये है फर्स्ट, यहाँ पे ये सी एस वी करके फाइल है, उसका आप क्या करोगे, कॉपी लिंक कर लोगे।
इसका कॉपी लिंक एड्रेस। फिर आप वापस यहाँ पे आ गए। तो अब यहाँ पे हमें क्या करना है, तो फर्स्ट आपको क्या करना है, ये जो सेल है इसका मैं यहाँ पे इक्वल इंपोर्ट डेटा कॉलन, इसका लिंक को मैंने पेस्ट कर दिया और क्लोज। जैसे ही आप एंटर करोगे तो वो जो निफ्टी 50 की सब डिटेल है आपको यहाँ पे मिल जाएगी। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, इंडाइस यहाँ पे निफ्टी 50 कर देना है और इसको हमें ये पेस्ट कर देना है यहाँ तक। ये आ गया हमारा फर्स्ट। तो हमारा ये जो फर्स्ट बन गया है, अभी मैं दूसरा यहाँ पे डेटा लूँगा। दूसरा मुझे कौन सा चाहिए, निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स भी ले सकते हैं या तो 100 भी ले सकते हैं। मैं कर रहा हूँ नेक्स्ट 50 इंडेक्स। तो नेक्स्ट 50 इंडेक्स में मैं आ गया, यहाँ पे right click, copy link address. आप कोई भी डेटा ले सकते हो दोस्तों आपके हिसाब से। अगर आपको ये भी नहीं करना है तो आप क्या कर सकते हो, आपके हिसाब से खुद का बना सकते हो। जैसे बैंक है तो यहाँ पे बैंक का ही डाल के इंडाइस में आप कर सकते हो निफ्टी बैंक, इस हिसाब से। और अगर इंपोर्ट करना है तो सिंपल आपको लिंक कॉपी करना है। ये आ गया हमारा सेकंड। तो ये है निफ्टी 50 नेक्स्ट का। अगर मुझे यहाँ पे 100 का, 100 के लिए नहीं लेना है, ये दो का ही लेके मैं अभी आपको समझा रहा हूँ। अच्छा एक काम करता हूँ, मैं इसको डिलीट करता हूँ, 100 का ले लेता हूँ, तो क्या आपको आइडिया आ जाएगा कि ज़्यादा स्टॉक है वहाँ पे। ओके, ये निफ्टी 100 का है, कॉपी लिंक मैं क्या करूँगा उसी लाइन जो है वहीं पे ही डाल दूँगा, इंपोर्ट डेटा। तो ये हमारा बन गया 100 होगा। तो मैं इसको यहाँ से सिलेक्ट ऑल, कंट्रोल सी, यहाँ पे आ गया वापस। यहाँ आने के बाद मैं क्या कर रहा हूँ कि यहाँ पे मुझे पेस्ट स्पेशल में जाके वैल्यू ओनली कर रहा हूँ मैं। तो ये वैल्यू ओनली कर दिया मेरा। अब यहाँ पे मैं कर रहा हूँ निफ्टी 100, इसको कॉपी कर लिया और फिर यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँगा 100 स्टॉक्स पे। तो ये क्या हो जाएगा कि हमारा यहाँ पे निफ्टी 50 और 100 का ये दो एक इंडाइसिस बन जाएगा जो हमें बाद में यूज़ करना है जब हम स्क्रॉल करके जो चेंज करते हैं उसके लिए। अभी वापस हम इसको फर्स्ट लाइन, ओके, ये हमारा हो गया इंडाइसिस का। तो इसको हम कलर चेंज कर देते हैं कोई भी। ओके, ये डेटा आ गया। अभी मुझे क्या चाहिए यहाँ पे, ये डेटा वैलिडेशन के लिए मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ। ओके, तो ये मेरा हो गया यहाँ पर डेटा वैलिडेशन के लिए। अभी एक और मुझे यहाँ पे स्लाइड सॉरी सीट चाहिए। तो पहले मुझे यहाँ पे क्या चाहिए, अगर आपको नाम कुछ लिखना है तो आप यहाँ पे इसको मर्ज कर दीजिए। आ गया यहाँ पे auto auto Excel with moving average. अभी ये बन गया, इसको हम सेंटर, ये नंबर बढ़ा देते हैं 24, bold, change background, I guess okay this one. Second आएगा हमारा कि हमें इंडाइसिस, तो मैं क्या कर रहा हूँ, ये दो को यहाँ पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, इंडाइस छोटा ही रहेगा। फिर इसको हम यहाँ पे चार को मर्ज कर देते हैं, ये आ गया हमारा इंडाइस। तो इसका वर्ड हम चेंज कर देंगे यहाँ पे, I guess 14 not enough, let's do it 24। इसको हम डेटा वैलिडेशन के लिए यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, डेटा में जा रहा हूँ, डेटा वैलिडेशन, यहाँ जो आप देख रहे हो एंटर रेंज, तो यहाँ पे आप क्लिक करके इसको क्लिक करना। ये जो शीट आपका जो फर्स्ट वाला था वहाँ पे जाएंगे, ये दोनों को हम सिलेक्ट कर लेंगे, ओके कर देंगे, सेव। तो ये हमारा डेटा वैलिडेशन हो गया है। तो मैं इसको क्या नाम चेंज कर देता हूँ, ये सेकंड वाले का moving average कर देता हूँ, तो मूविंग। तो अब यहाँ पे आप देखोगे तो ये जो मैं यहाँ ये 50 हो गया, तो आपको पता है। तो इसको भी हम चेंज कर देते हैं, जो हमारा पहला I guess 24, okay. तो अभी पहला यहाँ पे जो आएगा वो आएगा कि हमारा सिंबल जो रहेगा कि हमें कौन से स्टॉक जो लेने हैं। तो इसको आप क्या करोगे, यहाँ पे सिंबल। फिर मुझे दूसरी चीज़ यहाँ पे क्या चाहिए, एक तो लेटेस्ट प्राइस, उसके बाद ओपन, हाई, लो, क्लोज। मैं इसको यहाँ पे प्रीवियस क्लोज भी आप कर सकते हैं, क्योंकि अभी का क्लोज तो हमें चाहिए नहीं, तो इसको मैं करूँगा प्रीवियस क्लोज और चेंज, यहाँ पे हमारा परसेंटेज में है। तो ये पहला हमारा इतना बन गया। इसके बाद में हम moving average देखेंगे। तो फर्स्ट हमें यहाँ पे क्या चाहिए, तो Moving Average ये हमारा यहाँ पे ये जैसे चेंज होगा वैसे ही हमें हमारा सिंबल भी चाहिए। तो इसके लिए हमें एक कमांड यूज़ करना है यहाँ पे दोस्तों। तो अभी हमारा जो नेक्स्ट स्टेप रहेगा वो क्या रहेगा कि सिंबल को हम कॉपी कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, क्वेरी, फिर हमारा जो हमने डेटा लिया है हम उसको सिलेक्ट करेंगे। आप क्या करोगे यहाँ पे, जैसे जि-, आपका जितना डेटा है उतना आपको यहाँ पे चेंज करना है। फिर यहाँ पे हम कॉलम सिलेक्ट, हमें कौन सा डेटा लेना है, हमें ये वाला। अगर आपको ये सब लेना है यानी कि सिंबल पहले लेना है फिर उसका कंपनी का नाम क्या है, तो आप क्या करोगे, अगर जैसे मैं मुझे लेना है खाली सिंबल तो मैं डी कर रहा हूँ, पर अगर आपको कंपनी का भी नाम लेना है तो आपको क्या करना है, कॉमा करके ये जो सेकंड है जैसे कॉलम है बी तो आपको बी करना है, नहीं तो जैसे मेरा है मैं ऐसे डी डी ही रखता हूँ उसको, क्योंकि मुझे एक सिंबल ही चाहिए। फिर हमें इसको कंपैरिजन करना है किसके साथ, वेयर हमारा ये जो कॉलम है Moving Average का, ये हम कहाँ पे सिंबल डाल रहे हैं, ए पे। तो यहाँ पे क्या होगा मेरा, वेयर ए इक्वल टू, यहाँ पे मुझे एक सिंगल कॉमा डबल कॉमा, ये जो हमने यहाँ पे डेटा वैलिडेशन किया है उसको सिलेक्ट करूँगा। उप्स सॉरी, इधर ओके, इसको मैं एंड करके सी फोर यानी कि ये मेरा ये जो डेटा है वो इसको मैं एंड करूँगा। फिर यहाँ पे मुझे डबल कॉमा एक सिंगल और इसको मैं बाद में एक और माइनस करके इसको डिलीट कर दूंगा। तो अभी ये क्या होगा कि हमारा जो डी में जितना डेटा है वो यहाँ पे आएगा। तो आप देख सकते हो कि जैसे हमने क्लिक किया हमारा जितना डेटा था यहाँ पे आ गया। अगर मैं इसको यहाँ पे अभी हंड्रेड करूँगा तो ये डेटा हंड्रेड के हिसाब से चेंज हो जाएगा। तो आप देखोगे यहाँ पे अभी हंड्रेड डेटा आ गया है। उस हिसाब से अगर आपका निफ्टी फाइव हंड्रेड है तो फाइव हंड्रेड आ जाएगा, अगर निफ्टी फिफ्टी है तो वो यहाँ पे निफ्टी फिफ्टी आएगा। अभी जो हमारा नेक्स्ट स्टेप है वो है कि हमें इसको, इसको मैं पहले ही कलर कर देता हूँ, तो बाद में हमें, मैं अभी कोई भी कलर करता हूँ, आपको जैसा अच्छा लगे आपके हिसाब से वो आप कर देना दोस्तों। इसका मैं अल्फ़ाबेट वाइट, ओके, तो अभी के लिए हमारा ये हो चुका है। अभी जो है हमें क्या है कि एक डेटा Google Finance से हमें लेना है इसमें, तो इसके लिए कमांड क्या है, is equal to Google Finance, ब्रैकेट को हम यहाँ पे रखेंगे, उसके बाद में डबल कॉमा, हमें कहाँ से लेना है, एनएससी से लेना है, उसके बाद सेमी कॉलन, फिर हमें यहाँ पे फिर से डबल कॉलम, उसके बाद में एंड लिखना है। और हमें कौन से डेटा लेना है, तो हमारा ये जो है ए वाला कॉलम, उसमें हमारा कौन सा, ये एट वाला, तो यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे, कॉमा डबल कॉलम, हमें क्या चाहिए, प्राइस चाहिए, इसको मैं क्रॉस करूँगा। ये प्राइस क्या होगा कि अभी जो क्लोज प्राइस हुआ है वो आपको यहाँ पे आएगा। तो ये आ गया हमारा फर्स्ट प्राइस। तो अभी मैं इसको डबल क्लिक करके, तो ये हमारा पूरा सब प्राइस आपको यहाँ पे दिख जाएगा कि ये प्राइस आ गया है अभी के हिसाब से। अभी मुझे सेकंड अभी क्या कर रहा हूँ, मुझे ये हर बार कॉपी नहीं कर, मैं इसको ये कॉपी करके रख रहा हूँ, तो मुझे क्या होगा, ईजी हो जाएगा। मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। मुझे यहाँ पे ओपन प्राइस चाहिए, मैं यहाँ पे ओपन लिख दिया, प्राइस ओपन, तो ये जैसे आ गया यहाँ पे, इसको भी मैं डबल क्लिक कर दूंगा तो ये पूरा आ जाएगा। सेकंड में यहाँ पे चाह रहा हूँ हाई, तो ये प्राइस की जगह मुझे खाली हाई लिखना है, हाई आ गया। अभी मुझे लो चाहिए यहाँ पे, इसको मैं लो कर देता हूँ। अब आएगा मेरा प्रीवियस प्राइस, तो यहाँ पे मैं प्रीवियस क्लोज कर रहा हूँ। तो यहाँ पे लिखना होता है हमें क्लोज यस्टरडे, अब सॉरी एरर आएगा, मैंने गलत लिखा, ई एस टी है, close E S T, sorry close Y E S T yesterday, okay close yesterday आ गया। अभी हमें यहाँ पे परसेंटेज लाना है, तो परसेंटेज के लिए यहाँ पे क्या है, आपको चेंज लिखना है और पीसीटी लिखना है, चेंज पीसीटी, तो यहाँ पे आपका परसेंटेज भी आ जाएगा। तो अभी हमारा ये डेटा आ गया, तो मैं इसको अभी ये ड्रैग कर देता हूँ, तो ये सब डेटा हमारा बन जाएगा अभी। तो आप देख सकते हो अभी हमारा पूरा डेटा आ चुका है। तो दोस्तों अभी हमारा ये डेटा तो आ चुका है। अभी हमें आगे क्या करना है कि मुझे चाहिए Moving Average, 50 डेज़ चाहिए, 20 डेज़ चाहिए। तो मैं यहाँ पे आपको पहले बताता हूँ कि 20 डेज़ को कैसे यहाँ पे ये डेटा आता है। जैसे कि मानो कि मुझे पिछले 20 दिन का डेटा चाहिए, तो यहाँ पे क्या करूँगा, ये जो कमांड में यहाँ पे है उसको आप पूरा same to same copy paste कर देना। तो यहाँ पे जैसे मैं एंटर करूँगा तो आपको यहाँ पे एक डेटा मिलेगा एवरेज के साथ। तो ये क्या आ गया हमारा एवरेज। पर अगर आपको देखना है कि ये पिछले 20 दिन का क्लोजिंग क्या है, तो आप क्या करना, ये एवरेज जो है यहाँ से आप इसको अगर डिलीट कर देते हैं और लास्ट में ये वाला एक डिलीट, तो आपको ये पिछले 20 दिन का डेटा आपको यहाँ पे मिल जाएगा एवरेज के हिसाब से कि पिछले 20 दिन, ये डेट टू डेट काउंट करता है दोस्तों, ट्रेडिंग डेज से नहीं, तो वो ध्यान में रखना। 20 डेज moving average. अगर मुझे यहाँ पे 50 डेज चाहिए तो क्या करना पड़ेगा दोस्तों, moving Average को यहाँ पे मुझे नंबर चेंज करना पड़ेगा और यहाँ पे ये डेसिमल है उसको अगर रिमूव करना है तो ये वाला जैसे आप माइनस करोगे यहाँ पे आपको मिल जाएगा round figure for the moving average. तो अभी के लिए मैं हम इस वीडियो में यहाँ पे मैं स्टॉप कर रहा हूँ। सेकंड वीडियो में मैं आपको ये जो सेल और एक्सेल का जो कंडीशनल फॉर्मेटिंग रहता है और उसके बाद में ओपन इक्वल टू हाई कैसे ढूंढते हैं, बाय सेल ट्रेंड का कैसा है वो हम देखते हैं दोस्तों। दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.